Hello dear students, welcome to Magnet Brains. मैं संचिता जैन आप सभी की Social Science एजुकेटर आज के सेशन में लेके आई हूँ आप सभी के लिए class 9th की सामाजिक विज्ञान में इतिहास के चैप्टर नंबर 1 के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न और उत्तर आज हम सॉल्व करने वाले हैं। चैप्टर नंबर 1 जिसका नाम है फ़्रांसीसी क्रांति यानी कि French Revolution. इस चैप्टर को मैंने पहले आपको कई सारे पार्ट्स में पढ़ा दिया है, उसके बाद इसके NCERT solutions, multiple choice question, इतनी सारी चीजें करा दी हैं और आज बारी आती है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर की। तो शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जल्दी से जल्दी और ज्यादा से ज्यादा आज के सेशन को आप सभी लाइक कर दें, शेयर कर दें, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, क्योंकि Magnet Brains प्रोवाइड कराता है आपको क्लास 6 से लेकर क्लास 12 तक के सारे courses free of cost high quality education के साथ। जी हाँ, हम आपके कई सारे टॉप कोर्सेज हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में प्रोवाइड कराते हैं। cbse बोर्ड के साथ साथ mb board, UP board, bihar board, Delhi board, Rajasthan board के सिलेबस को कंप्लीट कराया जाता है। साथ ही साथ उन सारे State Board के सिलेबस को कंप्लीट कराया जाता है जहां एनसीईआरटी का पैटर्न फॉलो होता है, क्योंकि हम पढ़ाते हैं आपको एनसीईआरटी से। तो इतनी सारी अच्छी बातों के साथ और आपके लाइक शेयर के साथ शुरू करते हैं आज का ये session most important question answer history chapter 1 French Revolution. अब आप एक बात सोच रहे होंगे कि एनसीईआरटी सॉल्यूशन करा दिए, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन करा दिए, अब इसमें से बचा क्या, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी आ गए। तो भाई एनसीईआरटी में जितने भी टॉपिक है, इवन कोई भी सब्जेक्ट हो और किसी भी सब्जेक्ट में जो भी चैप्टर हो उसके जितने भी टॉपिक हो, उन हर एक टॉपिक से जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं वो हम आप तक प्रोवाइड कराते हैं। ऑलराइट, क्लियर है बात? चलिए तो एक बार फॉर्मेट को समझ लेते हैं कि किस तरीके से हमें सारे क्वेश्चन आंसर सॉल्व करने हैं। देखा जाए, देखो भाई, हम करेंगे तीन तरीके के प्रश्नोत्तर, अति लघुत्तरीय प्रश्नोत्तर, उसके बाद होंगे लघुत्तरीय प्रश्नोत्तर और उसके बाद होंगे दीर्घोत्तरीय प्रश्नोत्तर। ऑलराइट, तो 10 क्वेश्चन होंगे आपके अति लघुत्तरीय, 5 होंगे लघुत्तरीय और 5 होंगे दीर्घोत्तरीय। ऐसे टोटल 20 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आज हम करने वाले हैं। ऑलराइट, ऑल क्लियर? चलिए तो चलते हैं आगे और शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन से। और हाँ, एक बात और आप सभी ध्यान से सुन लें, जितने भी क्वेश्चन यहां पर मैं आपको बताऊंगी उन सबके आंसर आपको कहाँ देना है, कमेंट बॉक्स में देना है। ऑलराइट, चलिए तो शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर वन। अति लघुत्तरीय प्रश्नों से पहला प्रश्न क्या है? 18वीं सदी में फ्रांसीसी समाज कितने स्टेट में बटा हुआ था, नाम बताइए। क्या सवाल है? 18वीं सदी में फ्रांसीसी समाज कितने स्टेट में बटा हुआ था, स्टेट यानी कि कितने वर्गों में बटा हुआ था, उसके नाम बताओ भाई। जल्दी से कमेंट आ जाना चाहिए, बहुत आसान सवाल है और बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है। बताएं भाई जल्दी जल्दी, 18वीं सदी में फ्रांसीसी समाज कितने स्टेट में बटा हुआ था, बताइए नाम। सभी के कमेंट आ गए, चलिए देखते हैं। 18वीं सदी में फ्रांसीसी समाज तीन स्टेट में बटा था, यानी कि तीन वर्गों में बटा था। ठीक है, कौन कौन से थे वो तीन वर्ग? एक था आपका प्रथम स्टेट पादरी वर्ग का, दूसरा स्टेट कुलीन वर्ग, और तीसरा स्टेट कौन सा था? व्यापारी, वकील, किसान, कारीगर, नौकर आदि, भूमिहीन मजदूर, ये सब इसमें आते थे। यानी कि बड़े से बड़े व्यापारी से लेकर छोटे छोटा सर्वेंट या भूमिहीन किसान, भूमिहीन मजदूर जिनके पास स्वयं की भूमि भी नहीं थी, वो भी इसी वर्ग में आते थे। तो ये जो दो ऊपर के वर्ग हैं, इन्हें थे विशेषाधिकार प्राप्त थे। ठीक है, स्पेशल राइट्स थे इन्हें, विशेषाधिकार प्राप्त वर्ग। ऑलराइट, और तृतीय स्टेट जो था, इन्हें कोई विशेषाधिकार नहीं थे, ये चुकाते थे टैक्स, कर ये भरते थे, इन्हें टैक्स नहीं भरना पड़ता था। ऑलराइट, यानी कि तृतीय स्टेट जो था उसका शोषण होता था फ्रांसीसी समाज में। चलिए क्वेश्चन नंबर टू है, प्राचीन राजतंत्र का प्रयोग फ्रांस में किस संदर्भ में किया जाता है? बताइए भाई, प्राचीन राजतंत्र पद का प्रयोग फ्रांस में किस संदर्भ में किया जाता है? फास्ट, जल्दी आंसर आना चाहिए। प्राचीन राजतंत्र, देखा जाए आंसर। चलिए, तो प्राचीन राजतंत्र पद का प्रयोग फ्रांस में सामान्यतया सत्रह सौ नवासी से पहले के फ्रांसीसी समाज एवं संस्थाओं के लिए होता था, जब फ्रांस में क्रांति नहीं हुई थी। क्रांति कब हुई थी? चौदह जुलाई सत्रह सौ नवासी को हुई थी। ठीक है, और किस लिए हुई थी? क्योंकि राजवंशीय शासन जो था निरंकुश शासन था, जनता परेशान थी और फ्रांसीसी समाज का सामाजिक विभाजन भी ठीक तरीके से नहीं था। ठीक है, तो सत्रह सौ नवासी के पहले का जो फ्रांसीसी समाज था और जो संस्थाएं हुआ करती थी फ्रांस में, उनके लिए प्रयोग किया जाता था प्राचीन राजतंत्र पद का प्रयोग। ऑलराइट, चलिए <coughs> अब बारी आती है क्वेश्चन नंबर थ्री की। फ्रांस के प्रथम दो स्टेट के सदस्यों को प्राप्त किसी एक विशेषाधिकार का वर्णन कीजिए। क्या कहा गया है? फ्रांस के जो प्रथम दो स्टेट के सदस्य हैं उनको प्राप्त किसी एक विशेषाधिकार का वर्णन कीजिए। बता दो जल्दी से। अभी हमने क्वेश्चन नंबर वन में तीनों स्टेट के बारे में पढ़ा था, फ्रांस के सामाजिक विभाजन के बारे में पढ़ा था और दो स्टेट को विशेषाधिकार प्राप्त थे। ठीक है, तो उनमें से किसी एक विशेषाधिकार के बारे में बताइए कि इन्हें कौन सा एक स्पेशल राइट था। आया याद? देखा जाए आंसर, चलिए देखते हैं। उन्हें राज्य को दिए जाने वाले करों से छूट प्राप्त थी। ठीक है, जो पादरी वर्ग था, प्रथम दो स्टेट जो थे, एक था पादरी वर्ग और पादरी वर्ग प्रथम स्टेट, और दूसरे स्टेट में कौन था? कुलीन वर्ग, यानी कि अमीर व्यक्ति, अमीर वर्ग। इन्हें कर नहीं देना पड़ता था। ठीक है, जो सरकार को कर दिया जाता था वो तीसरा स्टेट देता था। पहले दो स्टेट को राज्य को दिए जाने वाले कर से छूट प्राप्त थी। ऑलराइट, क्वेश्चन नंबर फोर है, टाइद क्या था? बताओ भाई, टाइद, टाइद क्या था? टाइद क्या था बताइए जल्दी से, तेजी से आंसर आना चाहिए भाई सभी का। टाइद क्या था देखा जाए, चलिए देखें। टाइद एक धार्मिक कर था। टाइद क्या था? एक कर था, और किस प्रकार का कर था? धार्मिक कर था, रिलीजियस टैक्स था, जो चर्च द्वारा किसानों से वसूला जाता, जाता था। ठीक है, किसान किसको देते थे? चर्च को। धार्मिक कर था इसलिए चर्च को दिया जाता था, तो चर्च वसूलता था किसानों से टाइद। ठीक है, और एक और कर है टाइल, एक और कर है, ये हो गया आपका टाइद, और दूसरा है टाइल। टाइल जो है किसे देना पड़ता था? टाइल सरकार को देना पड़ता था, सरकार को या राज्य को दिया जाने वाला कर। कौन देता था? कौन देता था भाई? तृतीय स्टेट देता था, जनसाधारण, आम जनता। क्लियर? चलिए क्वेश्चन नंबर फोर है, फाइव है, टाइल से क्या आशय है? अभी बताया मैंने और वो क्वेश्चन भी आ गया, अब तो ये आंसर बन ही जाना चाहिए। टाइल हो गया, अब बता दो टाइल क्या होता है? अभी मैंने बताया, जल्दी से आपको बता देना है कमेंट करके, इसका आंसर तो आपका कमेंट में आना ही चाहिए। जल्दी बताएं भाई आंसर, तेजी से आंसर आना चाहिए सभी का।
टाइल से क्या आशय था? टाइल किसे कहते हैं? आ गया सभी का कमेंट। चलिए देखें तो टाइल जो है सीधे राज्य को अदा किया जाने वाला कर था, यानी राज्य यानी कि सरकार को अदा किया जाने वाला कर। तीसरा स्टेट सरकार को ये कर देती थी जिसे टाइल कहा जाता था। और टाइद, ठीक है, टाइद क्या था? धार्मिक कर था। चलिए, जो चर्च को देते थे। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, सरकार के बारे में मॉन्टेस्क्यू का प्रमुख विचार क्या था? बताइए, सरकार के बारे में मॉन्टेस्क्यू का प्रमुख विचार क्या था? जल्दी से कमेंट आ जाना चाहिए, देखा जाए। चलिए तो देखें, मॉन्टेस्क्यू जिसने क्या किया था, शक्ति के विभाजन की बात कही थी, ठीक है। मॉन्टेस्क्यू ने क्या किया था भाई? शक्ति का विभाजन, शक्ति या सत्ता का विभाजन। ऑलराइट, तो मॉन्टेस्क्यू ने सरकार के अंदर विधायिका, कार्यपालिका तथा न्यायपालिका के बीच सत्ता के विभाजन की बात कही थी। मॉन्टेस्क्यू ने क्या कहा था? सरकार के अंदर शक्तियों का विभाजन होना चाहिए। और अगर हम वर्तमान स्वरूप को देखें, वर्तमान राजनीतिक व्यवस्था को देखें, तो सत्ता का या शक्ति का या पावर का विभाजन, क्षैतिज विभाजन कुछ इसी तरीके से दिखाई देता है, ठीक है। क्षैतिज विभाजन है ये, विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका। अब विधायिका का काम क्या होता है बताइए जरा। विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका, विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका, बताओ भाई तीनों के काम बता दो जल्दी जल्दी। यह है आपका सत्ता का क्षैतिज विभाजन। क्या कहा जाएगा इसे? सत्ता का क्षैतिज विभाजन। बताएं भाई जल्दी, विधायिका का काम क्या है? विधायिका का काम है कानून बनाना। विधायिका क्या करती है भाई? विधायिका का काम है कानून बनाना। कार्यपालिका का काम है विधायिका द्वारा बनाए गए कानून का, कानून को लागू करना। और न्यायपालिका का काम होता है, क्या होता है? कानूनी विवाद को सुलझाना, कानूनी विवाद को सुलझाना। ऑल राइट, क्लियर यहां तक की बात? चले आगे। तो मॉन्टेस्क्यू ने सरकार के बारे में क्या विचार दिया था? मॉन्टेस्क्यू ने सरकार के अंदर विधायिका, कार्यपालिका तथा न्यायपालिका के बीच सत्ता के विभाजन की बात कही थी, जिसका वर्तमान स्वरूप हमें सत्ता के क्षैतिज विभाजन के रूप में दिखाई देता है, जिसमें हर एक स्टेप का अलग-अलग काम है। ठीक है, चलिए अब बात आती है क्वेश्चन नंबर सेवन के बारे में। नेशनल असेंबली के गठन के समय के दो प्रमुख नेताओं के नाम बताओ। जब फ्रांस में नेशनल असेंबली का गठन हो रहा था उस समय नेशनल असेंबली यानी कि फ्रांस की संसद, नेशनल असेंबली क्या थी? फ्रांस की संसद। ऑलराइट, तो नेशनल असेंबली के गठन के समय के दो प्रमुख नेताओं के नाम बताना है आपको, जल्दी बताना है, तेजी से बताना है। देखा जाए आंसर। चलिए, तो नेशनल असेंबली के गठन के समय के दो प्रमुख नेताओं के नाम है मिराबियो और आबेसिए। क्या नाम है? मिराबियो और आबेसिए। ऑलराइट, क्वेश्चन नंबर एट है, फ्रांस के राष्ट्रगान का नाम क्या है? बताओ, फ्रांस के राष्ट्रगान का नेशनल एंथम ऑफ फ्रांस क्या है? भारत का तो सभी को पता है। चलिए, तो भारत का नेशनल एंथम राष्ट्रगान क्या है उसको कमेंट करके बता दीजिए। फ्रांस का राष्ट्रगान मैं बताती हूं आपको। देखें भाई, फ्रांस के राष्ट्रगान का नाम है द मार्सिलाइज। क्या नाम है? द मार्सिलाइज। याद रखना, क्या है? द मार्सिलाइज। ऑलराइट, चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन है, सत्रह सौ इक्यानवे के संविधान से किन लोगों को राजनीतिक अधिकार प्राप्त हुए? फ्रांस में सत्रह सौ इक्यानवे में एक संवैधानिक राजतंत्र की स्थापना करी गई थी। तो जो सत्रह सौ इक्यानवे में सेवनटीन नाइनटीन वन में फ्रांस का संविधान बना था, उससे किन लोगों को राजनीतिक अधिकार प्राप्त हुए, यानी कि पॉलिटिकल राइट्स प्राप्त हुए? बताएं जल्दी से कमेंट करके, क्या लगता है आपको किन लोगों को राजनीतिक अधिकार प्राप्त हुए थे? क्या सभी लोगों को राजनीतिक अधिकार प्राप्त हुए थे? देखा जाए तो सत्रह सौ इक्यानवे के संविधान से केवल केवल अमीरों को ही राजनीतिक अधिकार प्राप्त हुए थे। ठीक है, किनको? सिर्फ अमीर वर्ग को ही राजनीतिक अधिकार प्राप्त हुए थे। ऑलराइट, जैसे कि एक एग्जाम्पल के तौर पर हम समझते हैं इसे, उदाहरण के तौर पर आपको समझाती हूं कि मताधिकार की बात करें, ठीक है, मताधिकार की बात करें तो वोट देने का अधिकार सिर्फ और सिर्फ किसे दिया गया था? ध्यान से सुनना, मताधिकार किसे, इसकी क्या शर्तें थी, मताधिकार की योग्यताएं, ठीक है, मताधिकार की योग्यताएं क्या निर्धारित करी गई थी?
एक तो ये कि 25 वर्ष की उम्र, 25 वर्ष की उम्र हो। दूसरा क्या निर्धारित किया गया था? दूसरा यह निर्धारित किया गया था कि वह पुरुष हो। ठीक है, अब क्या सारे पुरुषों को, क्या सारे पुरुषों को मताधिकार दिया गया था? नहीं। तीसरी बात कही गई थी कि वह व्यक्ति जो तीन दिन की, जो तीन दिन की आय के बराबर, तीन दिन की आय यानी कि इनकम, तीन दिन की इनकम के बराबर कर देता हो, कर यानी कि टैक्स देता हो। ऑलराइट, बात आगे समझ में आपको, क्या कहते हो, क्लियर है? चलिए, तो सत्रह सौ इक्यानवे के संविधान से केवल अमीरों को ही राजनीतिक अधिकार प्राप्त हुए थे। ठीक है, जिसमें क्या योग्यताएं निर्धारित करी गई थी कि 25 वर्ष की उम्र हो, पुरुष हो, जो तीन दिन की आय इनकम के बराबर कर या टैक्स देता हो। ठीक है, यानी कि महिलाओं को कोई अधिकार नहीं, 25 वर्ष से कम आयु के लोगों को कोई अधिकार नहीं, पुरुषों को अधिकार दिया था, लेकिन उन पुरुषों को जो अपनी तीन दिन की इनकम के बराबर टैक्स देता हो। यानी सीधी सी बात है कि अमीर वर्गों को ही, अमीरों को ही राजनीतिक अधिकार प्राप्त हुए थे। ऑलराइट, चलिए अब कौन सा क्वेश्चन आता है? क्वेश्चन नंबर टेन आता है, द मार्सिलाइज को किसने लिखा, जो फ्रांस का नेशनल एंथम है। ठीक है, फ्रांस का राष्ट्रगान है, उसे किसने लिखा था? द मार्सिलाइज। देखा जाए, चलिए, तो मार्सिलाइज, द मार्सिलाइज को लिखा था रॉजेट दी लॉयल ने। ठीक है, रॉजेट दी लॉयल ने लिखा था। भारत के राष्ट्रगान को किसने लिखा था, बताइए जरा कमेंट करके। भारत के राष्ट्रगान को किसने लिखा था, कमेंट करके बताइए भाई, तेजी से आंसर आना चाहिए। ठीक है, चलिए, तो अति लघुत्तरीय प्रश्न हो चुके हैं, दस अति, अति लघुत्तरीय प्रश्नों की डील हुई थी। अब क्या आएंगे, लघुत्तरीय प्रश्न। तो लघुत्तरीय प्रश्नों में पहला प्रश्न है और आज की सीरीज का ग्यारहवां प्रश्न है आपके सामने। फ्रांसीसी क्रांति का आरंभ किस घटना से माना जाता है, बता दो भाई। French Revolution की शुरुआत किस घटना से हुई थी, क्या कारण था वो, जल्दी बताएं भाई। चैप्टर पढ़ा दिया है, एनसीईआरटी सॉल्यूशन करा दिए हैं, एमसीक्यू करा दिए हैं, अब तो बता दो। ठीक है, देखें, तो फ्रांसीसी क्रांति का आरंभ किस घटना से माना जाता है, ये अपना सवाल है और आंसर हम शुरू करेंगे। 5 मई 1789 को तीसरे स्टेट के प्रतिनिधियों की नए करों के प्रस्ताव पर पूरी सभा द्वारा मतदान करने की मांग, जिसमें प्रत्येक सदस्य को एक मत देने का अधिकार होगा, को सम्राट लुई सोलहवें द्वारा ठुकरा देने की घटना से फ्रांसीसी क्रांति का आरंभ माना जाता है। ठीक है, अब इसको समझ लेते हैं। तो हुआ कुछ ऐसा था, ध्यान से सुनना, पूरी कहानी आपको दो मिनट में सुनाने वाली हूँ, पूरा कंसेप्ट समझ में आ जाएगा। सवाल था अपना, फ्रांसीसी क्रांति का आरंभ किस घटना से माना जाता है, उसका तात्कालिक कारण क्या था। वैसे तो हमने देखा कि सामाजिक कारण थे, राजनीतिक कारण थे, ठीक है, कि निरंकुश शासक था, जनता उससे परेशान हो गई थी, सामाजिक आधार पर वर्ग विभाजन किया गया था, ठीक है, ये सब बातें हमें पता है, ये भी कारण थी। लेकिन तात्कालिक कारण क्या था, उसी समय क्यों क्रांति शुरू हुई थी? तो हुआ कुछ ऐसा था कि जैसे ही लुई सोलहवां गद्दी पर बैठा, उस समय फ्रांस का राजकोष पूरा पूरा खाली हो चुका था, क्योंकि बूर्बो राजवंश के जितने भी राजा हुआ करते थे वो बहुत ही शानो शौकत से रहा करते थे। अब जब लुई सोलहवां गद्दी पर बैठा तब भी राजकोष खाली था, ठीक है, तो उसने ये नहीं सोचा कि भाई आगे जाके हमारी प्रजा कैसे जिएगी, हमारा राज्य कैसे चलेगा। उसने दूसरे देशों से पैसा उधार लेना चालू कर दिया, ठीक है, और खुद के शानो शौकत में, खुद, खुद के विलासितापूर्ण जीवन में कोई कमी नहीं आने दी, ठीक है। तो क्या हुआ, तो क्या हुआ भाई, राजकोष और ज्यादा खाली होता गया और फ्रांस पर कर्जा ही चढ़ता गया, ठीक है। अब जब राजा को लगा कि पैसा कहीं से ही नहीं बच रहा है, तो जनता तो टैक्स दे रही थी, तो जनता पर टैक्स और ज्यादा बढ़ा दिया और ज्यादा नए कर लगा दिए, जो पुराना टैक्स था उसमें वृद्धि कर दी और नई नई चीजों पर इनने कर लगा दिए, टैक्स लगा दिए। अब जनता परेशान होगी कि नहीं होगी? तो जब इनने इस तरीके की स्थिति करी थी, आग में घी डालने का काम किया था लुई सोलहवां ने कि जनता वैसे ही परेशान है टैक्स भर भर के, ठीक है, और आप नए कर लगा रहे हो, पुराने करों में वृद्धि कर रहे हो, तो जनता ने क्या किया, 5 मई सत्रह सौ नवासी को तीसरे स्टेट के प्रतिनिधि, क्योंकि आम जनता ही टैक्स भरा करती थी, आम जनता ही तीसरे स्टेट में आया करती थी, ठीक है, यही टैक्स भरती थी, तो तीसरे स्टेट के जो प्रतिनिधि थे, यानी कि जनता की तरफ से जो बोलने वाले लोग थे असेंबली में, क्योंकि आम जनता तो जा नहीं पाती थी, उनके प्रतिनिधि जाते थे नेशनल असेंबली में, सभा में, ठीक है। तो तीसरे स्टेट के प्रतिनिधियों की नए करों के प्रस्ताव पर पूरी सभा द्वारा मतदान करने की मांग, जिसमें प्रत्येक सदस्य को एक मत देने का अधिकार होगा, ये मांग लुई सोलहवां ने ठुकरा दी कि नहीं, हम इस बात को नहीं मानेंगे। जनता ने क्या कहा, तीसरे स्टेट की जनता ने यह कहा कि जो नए कर आपने लगाए हैं उस पर सभी वोट करें, फिर जो उन करों को मानता है ठीक है, जो नहीं मानता है ठीक है, उस आधार पर निर्णय लिए जाएंगे। लेकिन इन्होंने इस बात से, इस मांग को ठुकरा दिया कि नहीं, हम ऐसा नहीं करेंगे। तो जनता भड़क गई और 14 जुलाई सत्रह सौ नवासी को फ्रांसीसी क्रांति शुरू हो गई। ऑलराइट, क्लियर यहां तक की बात? चला जाए आगे। कंसेप्ट क्लियर हो गया, तात्कालिक कारण क्या था और वो कारण कैसे उपजा, क्लियर है? चलिए तो चलते हैं आगे। हाँ भाई, एक बात और बता दो कि अभी तक लाइक शेयर बराबरी से हुआ कि नहीं हुआ? हाँ जी, अगर चेक करो नहीं हुआ है तो जल्दी से लाइक कर देना है, शेयर कर देना है और क्या कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना है। ऑलराइट, निम्नलिखित राजनीतिक प्रतीकों के मायने लिखिए। जो राजनीतिक प्रतीक निर्धारित करे गए थे उसके मायने बताइए। राजनीतिक प्रतीकों के मायने लिखिए। पहला है टूटी जंजीर, ऑलराइट, दूसरा है अपनी पूंछ मुंह में लिए सांप, और तीसरा है छड़ों का गट्ठर। ठीक है, तीन चीजें आपको बताई गई हैं, इन तीनों का मतलब बताना है। यह राजनीतिक प्रतीक कौन सी चीज किसका प्रतीक है? तो सबसे पहली बात आती है टूटी जंजीर की। ठीक है, टूटी जंजीर दासों की आजादी का प्रतीक है। अगर किसी को जंजीर बांध दी जाती है, हथकड़ी बांध दी जाती है, यानी कि उसको कैद कर लिया और जंजीरें टूट गई, हथकड़ियां टूट गई, यानी कि आजादी का प्रतीक है। ठीक है, तो टूटी जंजीर दासों की आजादी का प्रतीक है। अपनी पूंछ मुंह में लिए सांप, एक सांप है कुछ इस तरीके से, ठीक है, हाँ जी, एकदम एक्यूरेट तो नहीं पर हाँ इस तरीके से एक सांप बनाया गया है। हम्म, ये अपनी पूंछ अपने मुंह में लिए हुए है। ठीक है, ये एक सांप है, ये किसका प्रतीक है ये बात पूछी गई है। ठीक है, तो यह समानता का प्रतीक है क्योंकि अंगूठी का कोई और छोर नहीं होता। ठीक है, सांप की आकृति एक अंगूठी की आकृति के रूप में दिखाई दे रही है। एक सांप ने अपनी ही पूंछ जो है अपने मुंह में रख के रखी है। ठीक है, तो वो समानता का प्रतीक कैसे है? वो एक अंगूठी की आकृति दिखाई दे रही है, जैसे कि अंगूठी की आकृति, अंगूठी की आकृति ऐसी गोल होती है। ठीक है, अंगूठी का कोई और छोर नहीं होता, ये सर्कल बना है, क्या इसका आपको कोई और छोर दिख रहा है? कहां से शुरू होगा, कहां से खत्म होगा? ठीक है, यानी कि हर जगह से ये क्या है, हर जगह से ये इक्वल है, समान है। ठीक है, तो ये है भाई समानता का प्रतीक है। क्लियर? चलिए फिर, यानी कि हर व्यक्ति समान है, चाहे वो उच्च वर्ग का हो, निम्न वर्ग का हो, कहीं का भी हो, सब समान है। उसके बाद है छड़ों का गट्ठर।
छड़ों का गट्ठर किसका प्रतीक है? यह एकता का प्रतीक है। छड़ों का गट्ठर एकता का प्रतीक, यूनिटी का प्रतीक, क्योंकि अकेली छड़ को आसानी से तोड़ा जा सकता है पर पूरे गट्ठर को नहीं। जैसे कि यहाँ पर कई सारी छड़ें जो हैं एक ही गट्ठर में बांध जी, बांध दी जाएं, ठीक है। ये कई सारी छड़ें एक ही गट्ठर में कुछ इस तरीके से बांध दी गई हैं। ये किसका प्रतीक दिखाई देंगी हमें? एकता का। अगर एक व्यक्ति अकेला लड़ेगा तो वो हार जाएगा, लेकिन उसके साथ सौ व्यक्ति होंगे लड़ने के लिए, तो क्या होगा? एकता होगी, वो समूह जीत जाएगा। क्लियर? चलिए, तो तीन चीजों के मतलब हमसे पूछे गए थे, तीनों के मतलब हमने जान लिए हैं। ऑलराइट, क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, फ्रांस में क्रांति की शुरुआत किन परिस्थितियों में हुई थी? बता दो भाई, फ्रांस में क्रांति की शुरुआत किन परिस्थितियों में हुई थी? जल्दी बताना है भाई, तेजी से कमेंट आना चाहिए। देखा जाए तो देखते हैं, फ्रांस में सामाजिक असमानता व्याप्त थी, बिल्कुल थी, क्योंकि समाज तीन वर्गों में बटा हुआ था। सामाजिक असमानता कैसे थी? समाज तीन वर्गों में बटा हुआ था, पादरी वर्ग, कुलीन वर्ग और आम जनता। ठीक है, चलो, और अन्यायपूर्ण कर लगाए गए थे जो केवल तृतीय स्टेट के लोगों को ही चुकाने पड़ते थे। टैक्स कौन भरता था? टैक्स कौन भरता था? ये आम जनता, तृतीय स्टेट के लोग ही भरा करते थे, ये टैक्स भरते थे। ठीक है, और इनको कोई टैक्स नहीं भरना पड़ता था, इनको उल्टे स्पेशल राइट्स थे, यानी कि विशेषाधिकार प्राप्त थे इस वर्ग को। फिर दो बातें तो हो गई, ठीक है, इससे जनता परेशान थी, ठीक है। फिर उसके बाद दार्शनिकों तथा विद्वानों के विचारों का प्रसार हुआ। कई सारे दार्शनिक आए, जैसे कि रूसो, मिराबियो, ऐसे कई सारे दार्शनिक यानी कि फिलोसोफर का उदय हुआ उस समय, विद्वानों का उदय हुआ। उन्होंने अपने विचारों को किताबों के माध्यम से, पत्र पत्रिकाओं के माध्यम से, अखबारों के माध्यम से लोगों तक पहुंचाया। लोग जागृत हुए अपनी आजादी के प्रति कि हाँ भाई, हमें अपने अधिकारों के लिए लड़ना पड़ेगा। ठीक, फिर मध्यम वर्ग का उदय हुआ, एक शिक्षित मध्यम वर्ग का उदय हुआ जो कि एक उदारवादी था। मध्य वर्ग कैसा था? शिक्षित था, शिक्षित एवं उदारवादी, एजुकेटेड एंड लिबरल था। ठीक है, फिर उसके बाद अत्यधिक महंगाई बढ़ गई थी। जी हाँ, क्योंकि लुई सोलहवां ने अपना खजाना भरने के लिए, अपना राजकोष भरने के लिए नए नए टैक्स लगा दिए।
फसल चौपट हो गई, ठीक है, फ्रांस की उस समय फसल चौपट हो गई तो खाद्य पदार्थ महंगे हो गए और बड़े-बड़े व्यापारियों ने जमाखोरी कर ली, बाजार में अनाज था नहीं और फिर वो जमाखोर महंगी कीमतों पर बेचने लगे। और जो फ्रांस के लोगों का मुख्य खाद्य पदार्थ था पाव रोटी, उसको लेने के लिए भी घंटों लाइन लगानी पड़ती थी, ठीक है। इस समस्या का सामना लोगों को करना पड़ रहा था। और क्या था, स्वेच्छाचारी और निरंकुश शासन, ठीक है, क्लियर हो रही है बात। स्वेच्छाचारी और निरंकुश शासन यानी कि अपनी इच्छा के बल पर जनता को अधिकार दिए बिना निरंकुश शासन का बोलबाला उस समय फ्रांस में दिखाई दे रहा था। तो इन सब कारणों के चलते फ्रांस में क्रांति की शुरुआत हुई। कितनी तारीख को? 14 जुलाई 1789 को। ऑलराइट, चला जाए आगे। चलिए क्वेश्चन नंबर 14 है, तीसरे स्टेट की अधिकांश महिलाओं की स्थिति क्या थी? जो तीसरे स्टेट की महिलाएं थी उनकी स्थिति हमें किस तरीके से दिखाई देती है उस बारे में पूछा गया है। तो चलिए जानते हैं तीसरे स्टेट की अधिकांश महिलाओं की स्थिति। तो तीसरे स्टेट की अधिकांश महिलाएं जीविका निर्वाह का काम भी किया करती थी, यानी कि वो कुछ ना कुछ काम ऐसा किया करती थी जिससे उन्हें पैसे मिले। जीविका निर्वाह का मतलब क्या होता है? जीविका निर्वाह का मतलब क्या होता है? रोजगार, एक तरीके से कहा जाए तो, ठीक है, क्लियर। तो कुछ ना कुछ रोजगार में लगी हुई थी वहां की महिलाएं, तीसरे स्टेट की यानी कि जनसाधारण वर्ग की महिलाएं, ठीक है। कौन कौन से काम किया करती थी? जैसे सिलाई, बुनाई, कपड़ों की धुलाई, फल फूल सब्जियां बेचना अथवा संपन्न घरों में घरेलू कार्य किया करती थी। कौन कौन से कार्य? सिलाई, बुनाई, कपड़ों की धुलाई, फल फूल सब्जियां बेचना अथवा संपन्न घरों में घरेलू कार्य किया करती थी महिलाएं। ऑलराइट, फिर अधिकांश महिलाओं के पास पढ़ाई लिखाई तथा व्यावसायिक प्रशिक्षण के मौके नहीं थे। महिलाएं काम कर रही हैं, ठीक है, उनके पास अपना रोजगार का साधन है, घर में पैसे भी कमा रही हैं, घर के काम भी कर रही हैं, बच्चों का पालन पोषण भी कर रही हैं। यानी कि एक महिला अपनी जितनी जिम्मेदारी निभा सकती है और जितना अपने परिवार के लिए कर सकती है उतना सब कुछ कर रही है, लेकिन उसके स्वयं के लिए कोई अधिकार नहीं थे। जैसे कि पढ़ाई लिखाई के मौके नहीं थे, व्यावसायिक प्रशिक्षण के मौके नहीं थे। जैसे महिलाएं सिलाई बुनाई का काम कर रही हैं और अन्य दूसरे ऐसे काम करना चाहती हैं तो उसके लिए उन्हें व्यावसायिक प्रशिक्षण यानी कि कोई भी ट्रेनिंग की वहां पर व्यवस्था नहीं थी, कोई भी मौका नहीं था कि वो कुछ सीख पाए, ठीक है। ना तो पढ़ने लिखने के मौके दिए जाते थे, ना कुछ अलग से सीखने के मौके दिए जाते थे, ठीक है। फिर बहुत सारी महिलाएं वेश्यावृत्ति का काम भी किया करती थी, यानी हर क्षेत्र में महिलाएं काम में लगी हुई हैं, छोटा काम बड़ा काम हर एक काम है। लेकिन जहां बात आती थी महिलाओं के अधिकारों की, महिलाओं की पढ़ाई की, ठीक है, महिलाओं को प्रशिक्षण देने की, वहां उन्हें कोई भी अधिकार नहीं था। क्लियर है? और जब उनके घर वाले चाहें तब उनकी शादी भी कर देते थे उनकी मर्जी के खिलाफ। तो ये सारी घटनाओं से तीसरे वर्ग की महिलाएं परेशान थी। क्लियर? चलिए, लघुत्तरीय प्रश्न आखिरी है, ठीक है, उसके बाद दीर्घोत्तरीय प्रश्न चालू होंगे। पंद्रहवां सवाल है, फ्रांस की क्रांति के तीन महत्वपूर्ण विचार क्या हैं? पूछा है फ्रांस की क्रांति के तीन महत्वपूर्ण विचार क्या हैं? सत्रह सौ इक्यानवे के संविधान के अंतर्गत उनकी किस प्रकार की गारंटी दी गई? सबसे पहले बताना है French Revolution के तीन महत्वपूर्ण विचार और जो सत्रह सौ इक्यानवे में फ्रांस में संविधान लाया गया था उस संविधान के अंतर्गत उन तीन महत्वपूर्ण विचारों की क्या गारंटी दी गई थी, ये बात आपसे पूछी गई है। क्वेश्चन आ गया समझ में? क्वेश्चन क्लियर है? क्वेश्चन दिमाग में बैठ गया? क्या लिखना है, क्या डिमांड है क्वेश्चन की? चलिए अब देखें। अब है फ्रांस की क्रांति के तीन महत्वपूर्ण विचार निम्न है। पहला है जीवन का अधिकार। पहला क्या है? जीवन का अधिकार, राइट टू लाइफ, ठीक। दूसरा क्या था? दूसरा था अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार, यानी कि हर एक व्यक्ति को विचारों की आजादी है। फिर उसके बाद कानूनी समानता का अधिकार, यानी कि कानून के सामने सभी व्यक्ति समान होंगे, उनसे किसी भी प्रकार से कोई भी भेदभाव नहीं किया जाएगा। ये थे फ्रांस की क्रांति के तीन महत्वपूर्ण विचार। फिर उसके बाद क्या आता है? सत्रह सौ इक्यानवे के संविधान के अंतर्गत इन्हें नैसर्गिक एवं आहरणीय अधिकार के रूप में स्थान दिया गया। जब सत्रह सौ इक्यानवे का संविधान बना उसके तहत क्या गारंटी दी गई थी वो बात पूछी गई है, ठीक है। तो सत्रह सौ इक्यानवे के संविधान के अंतर्गत इन्हें नैसर्गिक, नैसर्गिक का मतलब होता है प्राकृतिक, नैसर्गिक का मतलब क्या होता है? प्राकृतिक। क्या होता है नैसर्गिक का मतलब? प्राकृतिक। एवं आहरणीय, आहरणीय जिसे छीना ना जा सके। आहरणीय का मतलब क्या होता है भाई? जिसका हरण ना किया जा सके, जिसे छीना ना जा सके।
ऑलराइट, क्लियर हो गई बात। चलिए, तो 1791 के संविधान के तहत इन तीनों अधिकारों को नैसर्गिक और आहरणीय यानी कि प्राकृतिक अधिकार और ऐसे अधिकार जिन्हें छीना ना जा सके उनके रूप में स्थान दिया गया था। ऑलराइट, इसका अर्थ क्या था? इसका अर्थ ये था कि ये अधिकार प्रत्येक व्यक्ति को जन्मजात प्राप्त थे। जो अधिकार, ये तीन अधिकारों की बात कही गई थी, कोई भी व्यक्ति हो फ्रांस का, जैसे ही पैदा होता है उसको पैदा होते ही ये तीनों अधिकार प्राप्त हो जाएंगे। जन्मजात यानी कि पैदा होते ही प्राप्त हो जाएंगे, ठीक है। तथा इन अधिकारों को छीना नहीं जा सकता, यानी कि आहरणीय थे। और राज्य का यह कर्तव्य माना गया कि वह प्रत्येक नागरिक के नैसर्गिक अधिकारों की रक्षा करे। राज्य का यानी कि सरकार का यह कर्तव्य माना गया, सरकार का यह कर्तव्य है कि वह ये जो तीन अधिकार हैं, नैसर्गिक अधिकार हैं, जन्मजात अधिकार हैं, आहरणीय अधिकार हैं, ठीक है, जिन्हें छीना नहीं जा सकता, उनकी रक्षा करना किसका कर्तव्य है? सरकार का कर्तव्य है। ऑलराइट, क्लियर। तो सबसे पहले हमसे क्या पूछा था कि फ्रांस की क्रांति के तीन महत्वपूर्ण विचार क्या हैं? तीन महत्वपूर्ण विचार ये रहे। और 1791 के संविधान के अंतर्गत उनकी गारंटी किस प्रकार से दी गई, वो गारंटी भी यहां पर बता दी गई। ऑलराइट, चलिए अब क्या है, दीर्घ उत्तरीय प्रश्नोत्तर है और दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों में 16वां प्रश्न है, क्या कहता है? फ्रांस की क्रांति में जैकोबिन की क्या भूमिका थी? फ्रांस की क्रांति में, French Revolution में जैकोबिन की क्या भूमिका थी, जैकोबिन का क्या रोल था, वो पूछा गया है आपसे। चलिए तो देखते हैं। देखें, फ्रांस की क्रांति में जैकोबिन की भूमिका निम्नलिखित थी। कैसे थी? जैकोबिन लोगों के राजनीतिक क्लब थे। सबसे पहले तो ये डिफाइन किया गया है कि जैकोबिन क्या था। जैकोबिन लोगों के राजनीतिक क्लब थे। एक बात, लोग इन क्लबों में सरकारी नीतियों और अपनी कार्य योजना पर बहस किया करते थे। क्या कहा गया है? लोग इन क्लबों में सरकारी नीतियों और कार्य योजना पर बहस किया करते थे, क्योंकि ये राजनीतिक क्लब थे। राजनीतिक क्लब में किस तरीके की बात होगी, जो गवर्नमेंट ने पॉलिसी बनाई है उन पर बात होगी और अपनी कार्य योजना पर बहस किया करते थे। ठीक है, ये बात हो गई जैकोबिन के बारे में। अब इनके नेता के बारे में बात कही गई है कि जैकोबिन क्लब का नेता कौन था। तो जैकोबिन क्लब का नेता मैक्समिलियन रोबेस्पियर। कौन था? मैक्समिलियन रोबेस्पियर उनका नेता था। और जैकोबिन के एक बड़े वर्ग ने, अब ध्यान से सुनना, जैकोबिन के एक बड़े वर्ग ने गोदी कामगारों की तरह धारीदार लंबी पतलून पहनने का निर्णय किया। जितने भी जैकोबिन के सदस्य थे तो उन्होंने क्या सोचा कि हम धारीदार लंबी पतलून पहनेंगे। और ऐसा उन्होंने क्यों किया? कुलीन वर्ग से अधिक अलग दिखने के लिए, ठीक है। ऐसा उन्होंने कुलीनों से खुद को अलग करने के लिए किया, जो कुलीन वर्ग था, जो अमीर वर्ग था, ठीक है। और यह ऐसा क्यों किया? यह उनका कुलीनों की सत्ता की समाप्ति का ऐलान था कि अगर कोई भी अमीर वर्ग का व्यक्ति सत्ता में है तो वो सत्ता में नहीं होना चाहिए। उनको खत्म करने का ऐलान किया सत्ता से, ठीक। एक बात। फिर सत्रह सौ बानवे की बात आती है। सत्रह सौ बानवे में क्या हुआ? सन सत्रह सौ बानवे में जैकोबिनों ने खाद्य पदार्थों की महंगाई एवं अभाव से नाराज होकर राजतंत्र को समाप्त करने के लिए हिंसक विद्रोह की योजना बनाई। क्या हुआ सत्रह सौ बानवे में? जैकोबिनों ने खाद्य पदार्थों की महंगाई एवं अभाव से नाराज होकर, क्योंकि खाद्य पदार्थों की महंगाई बढ़ती जा रही थी और फसल खराब हो जाने के कारण खाद्य पदार्थ का अभाव भी था, यानी कि कमी भी थी, उससे नाराज होकर राजतंत्र को समाप्त करने के लिए हिंसक विद्रोह की योजना भी बनाई। हमसे क्या पूछा था? फ्रांस की क्रांति में जैकोबिन की भूमिका, तो हमें दिखाई दे रही है स्पष्ट रूप से। सबसे पहले तो यहां इन्होंने क्या किया? कुलीनों का सत्ता में विरोध या कुलीन वर्ग का सत्ता में विरोध। देखना भाई, एक एक पॉइंट अपन लिख लेते हैं। कुलीन वर्ग का सत्ता में विरोध, ठीक। फिर दूसरा काम इन्होंने क्या किया? खाद्य पदार्थों की महंगाई एवं अभाव से नाराज होकर राजतंत्र को समाप्त करने के लिए हिंसक विद्रोह। तो इस पॉइंट को हम क्या लिखेंगे? राजतंत्र, राजतंत्र को समाप्त करने के लिए हिंसक विद्रोह, राजतंत्र को समाप्त करने हिंसक विद्रोह। ऑलराइट, क्लियर? दो बातें क्लियर। पहले हमने क्या सीखा? जैकोबिन क्लब क्या था और उनका नेता कौन था, ठीक है। फिर उसके बाद हमने क्या क्या लिखा? दो बातें लिखी कि इन्होंने कुलीनों की सत्ता समाप्ति का ऐलान किया और दूसरी बात राजतंत्र को समाप्त करने के लिए हिंसक विद्रोह की योजना बनाई, क्योंकि राजतंत्र में खाद्य पदार्थों की महंगाई बढ़ गई थी और कमी भी आ गई थी। ऑलराइट, दोनों बातें याद हो गई आपको।
जैकोबिन क्या था? राजनीतिक क्लब था। लोग इन क्लबों में क्या काम किया करते थे? सरकारी नीतियों और अपनी कार्य योजना पर बहस किया करते थे। क्लियर? अब क्या है? अब क्या है? 10 अगस्त सत्रह सौ बानवे की सुबह उन्होंने ट्यूलेरिया के महल पर धावा बोलकर राजा को कई घंटों तक बंधक बनाए रखा। ठीक है, फ्रांसीसी क्रांति में इनकी भूमिका नजर आ रही है। तो देखिए तीसरा काम इन्होंने क्या किया? राजा को कई घंटों तक बंधक बनाया, राजा को बंधक बनाया। फिर उसके बाद असेंबली ने शाही परिवार को जेल में डाल देने का प्रस्ताव किया। जो इनकी नेशनल असेंबली थी उसने क्या किया? शाही परिवार को जेल में डाल देने का प्रस्ताव रखा। नए चुनाव कराए गए। 21 वर्ष से अधिक उम्र वाले सभी पुरुषों को मताधिकार दिया गया। अभी तक क्या था? अभी तक क्या था? 25 वर्ष। तो 21 वर्ष से अधिक उम्र वाले सभी पुरुषों को मताधिकार दिया गया। 21 सितंबर सत्रह सौ बानवे को राजतंत्र समाप्त कर दिया तथा फ्रांस को एक गणतंत्र घोषित किया और 21 जनवरी सत्रह सौ तिरानवे को लुई सोलहवां को फांसी दे दी गई। ये सब किसने किया था? ये सब प्रयास कौन कर रहा था? जैकोबिन क्लब कर रहा था। ठीक है, तो क्या-क्या किया गया देखो भाई, नए चुनाव कराए, ठीक है, मताधिकार की आयु थोड़ी कम कर दी, यानी कि 21 वर्ष कर दी सभी पुरुष, महिलाएं अभी भी नहीं है। ठीक है, फिर उसके बाद फ्रांस को गणतंत्र घोषित किया, फ्रांस को गणतंत्र घोषित किया। और क्या किया, और क्या किया भाई बताओ जल्दी से। लुई सोलहवां को फांसी दे दी, लुई सोलहवां को फांसी दे दी। और क्या किया, रोबेस्पियर के नेतृत्व में सन सत्रह सौ तिरानवे से चौरानवे तक फ्रांस पर शासन किया, जिसे आतंक का युग कहा जाता है। बाद में इन्होंने क्या किया, कुछ ऐसी घटनाएँ घटी फ्रांस में इनके शासन के दौरान कि उस युग को आतंक का युग या आतंक का राज कहा गया। ऑलराइट, फ्रांसीसी क्रांति में कुछ भूमिकाएँ इनकी अच्छी भी रही, लेकिन जैसे ही सत्ता इनके हाथ में आई रोबेस्पियर के नेतृत्व में, ठीक है, तो उस दौरान इन्होंने ऐसे काम करे कि जनता फिर से परेशान हो गई और रोबेस्पियर को भी एक समय गिलोटिन पर चढ़ाकर फांसी दे दी गई, उसका सर कलम कर दिया गया। ऑलराइट, चलिए अब क्या है, अगला सवाल है, फ्रांस में आतंक के राज पर एक टिप्पणी लिखिए। अभी हमने देखा था कि सत्रह सौ बानवे से तिरानवे तक का जो समय रहा फ्रांस में आतंक के राज का रहा रोबेस्पियर के नेतृत्व में। अब वो आतंक का राज आखिर था क्या, उसके बारे में भी जान लेते हैं। तो देखें रोबेस्पियर, ठीक है, रोबेस्पियर क्या था, जैकोबिन का प्रमुख नेता था, जैकोबिन क्लब का, ठीक है, और जो भी जैकोबिन क्लब के सदस्य थे उनको जैकोबिन कहा गया है, ठीक है। तो रोबेस्पियर जैकोबिनों का प्रमुख नेता था, लीडर था, और सत्रह सौ बानवे में बनी जैकोबिन सरकार का वह प्रमुख था। सत्रह सौ बानवे में जो जैकोबिन सरकार बनी थी उसका वो प्रमुख था, ठीक, इतना पता चल गया। और इसी के राज को तो आतंक का राज कहा जाता है, इसलिए सबसे पहले इसका जिक्र किया गया। अब देखो आतंक के राज की हम बात करें, आतंक का राज, ऑलराइट, तो फ्रांस के इतिहास में सन सत्रह सौ तिरानवे से चौरानवे तक के रोबेस्पियर के शासन को आतंक का युग अथवा आतंक का राज कहा जाता है। तो अब हम क्या डिफाइन करेंगे कि आतंक का राज आखिर था क्या, किसके शासन में था, कब से कब तक था, ठीक है। तो जब रोबेस्पियर का शासन रहता है फ्रांस पर तो सत्रह सौ तिरानवे से सत्रह सौ चौरानवे तक के रोबेस्पियर के शासनकाल को आतंक का युग या आतंक का राज कहा जाता है, जिसके कारण इस प्रकार से हैं। देखें पहला कारण क्या है, इस काल के दौरान रोबेस्पियर ने कठोर नियंत्रण तथा दंड की सख्त नीति अपनाई थी, ठीक है, कठोर नियंत्रण तथा दंड की सख्त नीति। क्या बात हुई थी सबसे पहली, देखो सबसे पहले आपको क्या याद रखना है, जब भी आतंक के राज की बात आती है ध्यान से सुनिएगा अब, ठीक है, कौन-कौन से पॉइंट आपको याद रखने हैं। आतंक का राज, ठीक, किसका शासन था, रोबेस्पियर का शासन था, ठीक है, रोबेस्पियर का शासन था। कब से कब तक का था, सत्रह सौ तिरानवे से सत्रह सौ चौरानवे, सत्रह सौ तिरानवे से सत्रह सौ चौरानवे। एक बात क्लियर। अब देखो अब क्या था, रोबेस्पियर ने क्या क्या किया था, कठोर नियंत्रण एवं दंड की व्यवस्था, कठोर नियंत्रण एवं दंड की नीति, ऑल राइट, एक बात। उसके बाद उसके बाद क्या किया था? उसके बाद अपने विरोधियों, जो उसके रोबेस्पियर के विरोधी थे, कुलीन एवं पादरी, अन्य राजनीतिक दलों के सदस्य, उनकी कार्यशैली से असहमत रख, असहमति रखने वाले पार्टी के सदस्य, सभी को बंदी बनाकर उन पर मुकदमा चलाया गया। यानी कि रोबेस्पियर के जितने भी विरोधी थे, चाहे वो उसकी पार्टी के सदस्य ही क्यों ना हो, सबको बंदी बनाया गया, उन पर मुकदमा चलाया गया। न्यायालय द्वारा दोषी ठहराए जाने पर गिलोटिन पर चढ़ाकर उनको मृत्यु दंड दे दिया गया। ठीक है, तो विरोधियों को मृत्यु दंड। अगला पॉइंट क्या बन सकता है इसका? विरोधियों को मृत्यु दंड दिया। और उसके बाद क्या बनता है? रोबेस्पियर ने कानून बनाकर रोबेस्पियर ने कानून बनाकर मजदूरी एवं कीमतों की अधिकतम सीमा तय कर दी कि इससे ज्यादा मजदूरी नहीं दी जाएगी। ठीक है, तो मजदूरी एवं कीमतों की अधिकतम सीमा तय कर दी कि भले ही इससे ज्यादा काम एक मजदूर करता है लेकिन मजदूरी ज्यादा नहीं मिलेगी। ठीक है, तो क्या किया? मजदूरी एवं कीमतों की अधिकतम सीमा निर्धारित कर दी। ठीक, फिर अगला काम क्या किया? किसानों ने अपना अनाज शहरों में ले जाकर तय कीमत पर बेचने के लिए बाध्य किया। किसानों को क्या बोला कि अपना अनाज शहरों में लेके जाओ और शहरों में ले जाकर तय कीमत पर बेचने के लिए कि जो कीमत हम तय करेंगे, क्योंकि इन्होंने अधिकतम कीमत तय कर दी थी, तो उसके लिए मजबूर किया कि इतनी से ज्यादा कीमत आपको नहीं मिलेगी। तो किसानों को भी मजबूर किया, किसानों को मजबूर किया। फिर उसके बाद अगला काम क्या किया भाई साहब ने? उसके काल में चर्चों को बंद कर दिया भैया, चर्चों को बंद कर दिया तथा उनके भवनों को बैरक या दफ्तर बना दिया। चर्च को बंद कर दिया, वहां कोई पूजा पाठ नहीं होगी, ईश्वर की आराधना नहीं होगी, उसको क्या बना दिया? बैरक बना दिया। बैरक यानी कि जहां सैनिक रहते हैं, छावनी जिसे कहते हैं, बैरक बना दिया या दफ्तर बना दिया, यानी कि धार्मिक रूप से भी लोगों को परेशान किया। क्लियर? चर्च को बंद कर दिया। अब चर्च को बंद क्यों किया? क्योंकि जो कुलीन वर्ग था और पादरी वर्ग था, ठीक है, कुलीन वर्ग था और पादरी वर्ग था, इसी से तो ये नफरत करता था, उन्हीं का विरोध करता था, तो चर्च को बंद कर दिया।
क्लियर है? ये सारे पॉइंट आपसे बन जाएंगे। आतंक के राज में कौन-कौन सी घटनाएं घटी। आतंक का राज रोबेस्पियर का शासन था 1793 से 1794 तक। उसमें कठोर नियंत्रण एवं दंड की नीति को अपनाया, विरोधियों को मृत्यु दंड दिया, मजदूरी एवं कीमतों की अधिकतम सीमा निर्धारित कर दी, किसानों को मजबूर किया किस लिए, अपना अनाज शहरों में जाकर बेचो और, अ, जो कीमत तय की गई है उसी पर बेचो, और चर्चों को बंद कर दिया, चर्च को बंद करके उसके भवन को बैरक या दफ्तर में कन्वर्ट कर दिया। क्लियर बन जाएगा ये सवाल भी लिखते। चलिए 18वां प्रश्न है, फ्रांस की क्रांतिकारी सरकार ने महिलाओं के लाभ के लिए क्या कानून पारित किए? बताओ भाई। फ्रांस की क्रांतिकारी सरकार ने महिलाओं के लाभ के लिए क्या कानून पास करे थे? देखें, देखते हैं। फ्रांस की क्रांतिकारी सरकार ने महिलाओं के लिए निम्न कानून पारित किए। शुरुआत कुछ इस तरीके से करेंगे हम। फिर लिखेंगे, सरकारी विद्यालयों की स्थापना के साथ ही सभी लड़कियों के लिए स्कूली शिक्षा को अनिवार्य बना दिया। महिलाओं के लिए क्या काम करें? सरकारी विद्यालयों की स्थापना करी और महिलाओं के लिए शिक्षा को अनिवार्य बनाया। ठीक है, स्कूली शिक्षा को अनिवार्य बनाया, अच्छा काम किया। ठीक, फिर अब महिलाओं की मर्जी के खिलाफ यानी कि लड़कियों की मर्जी के खिलाफ शादी के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता था। पहले क्या होता था कि लड़कियों के पिता उनकी मर्जी के बिना उनकी जबरन शादी कर देते थे, लेकिन अब उनकी मर्जी के खिलाफ शादी के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता था। फिर उसके बाद क्या, शादी को स्वैच्छिक अनुबंध माना गया कि जब लड़की की इच्छा होगी तभी उसकी शादी करी जाएगी, और नागरिक कानूनों के तहत शादी का पंजीकरण किया जाने लगा, यानी कि शादी का रजिस्ट्रेशन भी किया जाने लगा, रजिस्टर्ड मैरिज होने लगी। ऑलराइट, तो महिलाओं के लिए ये कानून पास किए गए। फिर तलाक को भी कानूनी रूप दिया गया। ठीक है, अभी भी कानून की तरफ से ही तलाक मिलती है, तो तलाक को उस समय कानूनी रूप दिया गया और पुरुष और महिला दोनों को ही इसकी अर्जी देने का अधिकार था कि पुरुष और महिला दोनों ही तलाक के लिए अर्जी दे सकते हैं। ठीक है, फिर उसके बाद अब महिलाएं व्यावसायिक प्रशिक्षण ले सकती थी, यानी कि व्यापार की महिलाओं को ट्रेनिंग दी जाती थी, कलाकार भी बन सकती थी, आर्टिस्ट भी बन सकती थी और छोटे-मोटे व्यवसाय भी वो खुद के चला सकती थी। तो इस तरीके की आजादी महिलाओं के हितों में दी गई। क्लियर?
क्वेश्चन नंबर 19 है, जीविका संकट क्या है? ठीक है, जीविका संकट, जीविका क्या होती है, जीविका क्या किसे कहते हैं? अपनी रोजमर्रा की जिंदगी को चलाना, अपनी आजीविका को चलाना, यानी कि हमारे पास इनकम होती रहे और उससे हम अपना घर चलाते रहें। तो यहाँ पर पूछा गया है कि जीविका संकट क्या है और 18वीं शताब्दी में फ्रांस में इसके लिए उत्तरदायी दो कारकों का उल्लेख कीजिए। फ्रांस में ऐसे कौन से संकट पैदा हुए थे, ऐसे कौन से कारण हुए थे जिससे जीविका का संकट आया था, वो पूछा गया है। देख लेते हैं इसको भी। जीविका संकट, तो जीविका संकट ऐसी चरम स्थिति होती है जिसमें जीवित रहने के न्यूनतम साधन भी खतरे में पड़ने लगते हैं। जीविका संकट किसे कहा जाता है? जीविका संकट एक ऐसी चरम स्थिति होती है जिसमें जीवित रहने के न्यूनतम साधन भी खतरे में पड़ जाते हैं, यानी कि व्यक्ति के पास खाने की भी कमी हो जाती है। ठीक, फिर 18वीं शताब्दी में फ्रांस में जीविका संकट के उत्तरदायी दो कारक, किन कारणों से लोगों के सामने जीवन जीने का संकट पैदा हो गया था कि हम कैसे जिएं? पहली बात तो यह हुई थी कि जनसंख्या में वृद्धि हो गई थी। जनसंख्या वृद्धि कैसे? फ्रांस की जनसंख्या 1715 में कितनी थी? फ्रांस की जनसंख्या 1715 में 2.3 करोड़ थी, जो 1789 में कितनी हो गई? 2.8 करोड़ हो गई। इसी कारण खाद्यान्नों की मांग में तेजी से वृद्धि हुई, यानी कि जब जनसंख्या वृद्धि हो जाएगी लेकिन उत्पादन पहले जितना ही बना हुआ है तो खाद्य पदार्थों में तो कमी आएगी, जाहिर सी बात है। और खाद्यान्नों का उत्पादन मांग के अनुसार नहीं बढ़ रहा था, डिमांड ज्यादा है लेकिन प्रोडक्शन उतना था नहीं, ठीक है। और इसीलिए पाव रोटी की कीमतें भी बहुत तेजी से बढ़ गई। पाव रोटी जो कि फ्रांस के लोगों का मुख्य खाद्य पदार्थ था, उसकी कीमतें भी बढ़ गई, ठीक है, क्योंकि उत्पादन था नहीं ज्यादा, जनसंख्या बढ़ गई थी, डिमांड बढ़ गई थी, तो कीमतें भी बढ़ गई थी, जो कि बहुसंख्यकों का मुख्य आहार था पाव रोटी, लेकिन बढ़ती हुई कीमतों के अनुसार नहीं बढ़ती थी, ठीक है, परंतु मजदूरी जो है बढ़ती हुई कीमतों के अनुसार नहीं बढ़ती थी कि जैसे किसी चीज की महंगाई बढ़ गई है, इवन खाने की महंगाई बढ़ गई है, तो लोगों के, लोगों का वेतन भी बढ़ जाना चाहिए, मजदूरी यानी कि उनकी सैलरी वो बढ़ नहीं रही थी, ठीक है। तो इस प्रकार अमीरों और गरीबों में अंतर बढ़ता गया, अमीर और ज्यादा अमीर होते गए, गरीब और ज्यादा गरीब होते गए। ऑलराइट, क्लियर है यहां तक की बात? दो कारण पूछे थे, एक कारण हो चुका है, क्लियर है? क्या कहते हो, बढ़ा जाए दूसरे कारण की तरफ? हाँ जी, एक कारण हो गया है, दूसरे कारण की तरफ चलते हैं अब।
दूसरा कारण है प्राकृतिक आपदा। प्राकृतिक आपदा किस तरीके से आई थी? जब कभी सूखे या ओलों के प्रकोप से, सूखा कब होता है भाई? सूखा कब होता है? जब पानी नहीं गिरता है। पानी नहीं गिरेगा तो फसल तो उगेगी ही नहीं, ठीक है। और अगर खड़ी फसल पर, पकी हुई फसल पर ओले गिर जाएं तब भी फसल खराब हो जाएगी। यानी कि सूखा या ओला जैसी प्राकृतिक आपदाएं आएंगी तो पैदावार गिर जाती थी, फसलें खराब हो जाती थी, तब भी यह जीविका का संकट पैदा हो जाता था। तो हमसे पूछा गया था कि फ्रांस में जीविका का संकट कैसे उत्पन्न हुआ, उसके दो कारण बताइए, हमने बता दिए। एक था जनसंख्या वृद्धि, दूसरा है प्राकृतिक आपदा। ऑलराइट, चलिए अगला सवाल है, बीसवां सवाल है और आखिरी सवाल है, ध्यान से सुनना है, हर एक स्टेप ध्यान से सुनना है। नेशनल असेंबली द्वारा किए गए प्रमुख सुधारों का वर्णन कीजिए। जो फ्रांस की संसद थी नेशनल असेंबली, उसके द्वारा क्या प्रमुख सुधार किए गए थे उसका वर्णन करना है। देखो भाई, अच्छे से देखना, अच्छे से समझना, आखिरी सवाल है। नेशनल असेंबली द्वारा किए गए प्रमुख सुधार निम्न प्रकार से हैं। पहला है, नेशनल असेंबली ने नेशनल असेंबली ने करों, कर्तव्यों और बंधनों वाली सामंती व्यवस्था के उन्मूलन का आदेश दिया। ठीक है, यानी कि जो सामंती व्यवस्था वहां पर प्राचीन समय से चल रही थी उसको समाप्त करने का आदेश पास किया कि अब कर व्यवस्था नहीं चलेगी, अनाप शनाप कर नहीं लगाए जाएंगे। ठीक है, जो बंधन जनता पर लगाए गए हैं वो खत्म करे जाएंगे और सामंती व्यवस्था को खत्म करा जाएगा। फिर अगली बात क्या कही, पादरी वर्ग के लोगों को भी अपने विशेषाधिकार छोड़ने के लिए विवश किया गया। जो पादरी वर्ग को विशेषाधिकार दिए गए थे, कुलीन वर्ग और पादरी वर्ग को दिए गए थे, तो पादरी वर्ग को भी अपने विशेषाधिकार छोड़ने के लिए विवश किया गया कि आपको जो स्पेशल राइट्स दिए गए हैं वो वापस लिए जाएंगे। फिर धार्मिक कर समाप्त कर दिया गया। धार्मिक कर कौन सा था बताओ भाई जल्दी से, उस धार्मिक कर का नाम क्या था? क्या नाम था धार्मिक कर का? टाइद। ठीक है, जो धार्मिक कर था उसको समाप्त कर दिया गया, और क्योंकि इनके विशेषाधिकारी समाप्त कर दिए पादरी वर्ग के, और पादरी कहाँ रहते थे? चर्च में, चर्च को ही जनता कर देती थी। ठीक है, वही था धार्मिक कर और उसको समाप्त कर दिया। फिर चर्च के स्वामित्व वाली भूमि भी जब्त कर ली गई, जो भूमि चर्च के कब्जे में थी उसको अपने अंडर में ले लिया। ठीक है, तो इस तरीके के सुधार करे गए। फिर जनता को समानता, स्वतंत्रता और भ्रातृत्व, समानता, स्वतंत्रता और भ्रातृत्व, भ्रातृत्व का मतलब होता है बंधुत्व।
के साथ मौलिक अधिकार दिए गए थे, ठीक है। और सम्राट की शक्तियों को सीमित किया गया, जो अनाप शनाप शक्तियां सम्राट को, राजा को दी गई थी, शक्तियों को सीमित किया गया तथा इन शक्तियों को विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका में विभाजित किया गया। शक्ति का विभाजन, सत्ता का विभाजन किसने दिया था ये कंसेप्ट? मॉन्टेस्क्यू, ठीक है। तो विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका में शक्ति का विभाजन कर दिया और शक्तियों को हस्तांतरित भी कर दिया और फ्रांस में इस प्रकार से संवैधानिक राजतंत्र की नींव पड़ी। ऑलराइट, क्लियर। तो नेशनल असेंबली ने क्या-क्या सुधार करे वो आपके सामने है। बन जाएंगे अब बताओ, सारे क्वेश्चन बन जाएंगे। ये जो क्वेश्चन आपको इतने 20 क्वेश्चन मैंने कराए हैं, छोटी मोटी बात नहीं है। अति लघुत्तरी, लघुत्तरी, दीर्घोत्तरी, यानी कि जिस पैटर्न में आपके एग्जाम में सवाल आते हैं उसी पैटर्न में मैंने आपको सारे सवाल करा दिए, पूरा चैप्टर कंप्लीट करा दिया, चैप्टर पढ़ा दिया, एनसीईआरटी सॉल्यूशंस करा दिए, एमसीक्यू करा दिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करा दिए, बन जाएगा सब कुछ। अब क्या बचा? रिवीजन बचा। सब कुछ पढ़ लिया, एक बार रिवीजन और करना है तो रिवीजन का सेशन भी आपको जल्दी ही दे दिया जाएगा। ऑलराइट, चलिए तो चलते हैं और मिलते हैं जल्दी ही अगले सेशन में। अगर आप हमारे डेली के लाइव सेशन और रिकॉर्डेड सेशन से जुड़ना चाहते हैं, सारी चीजें उपलब्ध हैं Magnet Brains के यूट्यूब चैनल, वेबसाइट और एप्लीकेशन पर। Magnet Brains इंडिया का number one hundred percent free online education platform है। इसके अलावा अगर आप ई बुक्स और ई नोट्स भी चाहते हैं, उसकी लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, वहां से आप अवेल कर सकते हैं। हमारे पास आपके लिए कई सारे टॉप कोर्सेज इंग्लिश और हिंदी दोनों माध्यम में उपलब्ध हैं। cbse board, Delhi board, bihar board, UP board, mp board, Rajasthan board के सिलेबस को कंप्लीट किया जाता है। साथ ही साथ उन सारे स्टेट बोर्ड के सिलेबस को कंप्लीट किया जाता है जहां एनसीईआरटी का पैटर्न फॉलो होता है, क्योंकि हम पढ़ाते हैं आपको एनसीईआरटी से। वैदिक maths, crash course, spoken English जैसे कोर्स भी कंप्लीट कराए जाते हैं एक ही सिंगल प्लेटफॉर्म पर, हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ, फुल्ली ऑर्गेनाइज कंप्लीट कोर्स के साथ, एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट। जी हाँ, किसी भी कोर्स को पढ़ने के लिए आपको किसी भी सब्सक्रिप्शन को परचेज करने की जरूरत नहीं है, हर चीज एकदम फ्री में प्रोवाइड कराई जाती है। Magnet Brains यूट्यूब के अलावा अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे कि Facebook, Instagram, Twitter, Telegram, WhatsApp पर भी उपलब्ध हैं। आप हमें वहां भी फॉलो कर सकते हैं, वहां से भी सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो आज के सेशन को ज्यादा से ज्यादा लाइक शेयर करते हुए चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। हमारे साथ बने रहिए, जुड़े रहिए, पढ़ते रहिए, खुश रहिए। Thank you so much.